जब मैं छोटी थी तब मुझे Cricket मैगजीन पढ़ना बहुत पसंद था। यहीं से मुझे पता चला कि Sachin Tendulkar एक मीडियम Pacer बनना चाहते थे, लेकिन अपनी कम लंबाई के चलते वह ऐसा नहीं कर पाए। फिर मैंने एक तरह से कसम खाई कि मैं एक मीडियम Pacer बनूंगी। मुझे सच में नहीं पता था कि ये उनके लिए था या खुद के लिए। मैंने शायद सोचा था कि हो सकता है कि किसी दिन उनको मुझ पर गर्व महसूस होगा। ये लाइन्स हमने ली हैं Shikha Pandey के ब्लॉग से। Shikha Pandey इंटरनेशनल क्रिकेटर हैं, भारतीय टीम के लिए खेलती हैं। आजकल टीम के साथ Australia में हैं, Australia जहां की टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप चल रहा है। भारत एक सुपरस्टार प्रधान देश है। यह इस देश के बारे में मेरी तमाम मान्यताओं में से एक है। इस सुपरस्टार प्रधान देश ने हमेशा से ही सुपरस्टार्स की पूजा की है और इस देश के सुपरस्टार या तो बॉलीवुड से होते हैं या फिर Cricket से। इन तमाम सुपरस्टार्स में दो नाम ऐसे हैं जिनका रुतबा सबसे अलग है। पहले तो अमिताभ बच्चन और दूसरे Sachin Tendulkar. वही Sachin Tendulkar जिनकी बात से हमने यह वीडियो शुरू किया है, उन Sachin Tendulkar के फैंस पूरी दुनिया में फैले हुए हैं। सुधीर गौतम ने सचिन के लिए क्या कुछ किया है उसकी मिसालें दी जाती हैं, लेकिन हम यहाँ आपको सचिन की एक ऐसी फ़ैन के बारे में बताएंगे जिसके जीवन का यह एंगल शायद ही आपको पता हो। वैसे तो उसे सिर्फ इस एंगल से देखना गलत होगा, लेकिन आज वह फ़ैन जो कुछ भी है उसमें सचिन का बड़ा रोल है। वीडियो की शुरुआत से ही आपको पता होगा कि हम इंडियन Women's Cricket Team की ऑलराउंडर Shikha Pandey की बात कर रहे हैं। लगातार तीन मैच जीत भारतीय महिला क्रिकेट टीम Australia में चल रहे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में पहुंच चुकी है। टीम के इस प्रदर्शन में शिखा का बड़ा रोल है। शिखा इस वर्ल्ड कप में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले प्लेयर्स की लिस्ट में दूसरे नंबर पर हैं। पहले नंबर की प्लेयर पूनम यादव के बारे में हाल ही में हमारे सहयोगी विपिन ने आपको बताया था। दाएं हाथ की मीडियम Pacer और लोअर ऑर्डर बल्लेबाज शिखा ने इंडियन मिडिल क्लास फैमिली के करियर पहले और Cricket बाद में वाली हिदायत पर खूब अमल किया है। तभी तो उन्होंने पहले इंजीनियरिंग की, फिर Indian Air Force में एयर ट्रैफिक कंट्रोलर यानी एटीसी बनी और उसके बाद Indian Cricket Team के लिए डेब्यू किया। पूर्व भारतीय महिला क्रिकेटर स्नेहल प्रधान ने साल 2014 में शिखा के बारे में एक ब्लॉग में लिखा था, एक दिन Indian Cricket Team की कैप पहनने का सपना देखने वाली इस युवा लड़की ने इस सपने से बहुत पहले एक सपना देखा था, उड़ने का सपना। भारतीय किट में अपनी इन स्विंग बॉलिंग के सपने से पहले शिखा एक पायलट बनने का सपना देख चुकी थी। वह हमेशा से एयरफोर्स की तरफ आकर्षित थी। वैसे तो उड़ने का सपना लगभग सभी देखते हैं, लेकिन शिखा के इस सपने में अपने देश की सेवा करने का जुनून भी जुड़ा था। प्रधान के मुताबिक इंजीनियरिंग के दूसरे साल में पहली बार शिखा ने कॉम्पिटिटिव Cricket खेली। बीसीसीआई के अम्ब्रेला के तले पहली बार जब वो Cricket खेलने उतरी तो वो अपनी इंजीनियरिंग के दूसरे साल में थी। इससे पहले वह लड़कों के साथ भीड़ से भरी गलियों और Goa के रेतीले बीच पर ही खेला करती थी। इनके पापा Goa में हिंदी के टीचर थे। यहाँ कुछ साल खेलने के बाद जब शिखा को लगा कि वह इंडियन टीम से खेल सकती हैं तो उन्होंने अपनी इंजीनियरिंग की डिग्री पूरी करने के बाद अपने उड़ने के सपनों को एक साल के लिए होल्ड किया।
उन्हें इसका फ़ायदा भी मिला। साल 2010 के डोमेस्टिक सीजन में उन्होंने बेहतरीन प्रदर्शन किया और इस प्रदर्शन के दम पर उन्होंने India की संभावित स्क्वाड में जगह बना ली। साल 2011 में उन्होंने India टूर पर आई वेस्टइंडीज महिला टीम के खिलाफ एक मैच भी खेला। शिखा ने यह मैच India ए के लिए खेला था। इसके बाद टीम को इंग्लैंड टूर पर जाना था। एयरफोर्स एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रही शिखा को भरोसा था कि उन्हें मौका मिलेगा। शिखा सोच रही थी कि इस टूर पर टीम को स्विंग कराने वाली एक एक्स्ट्रा बॉलर की ज़रूरत होगी, लेकिन जो हम सोचते हैं वह हमेशा कहाँ होता है। इंग्लैंड टूर के लिए उन्हें सेलेक्ट नहीं किया गया। यहाँ शिखा को लगा कि शायद उनसे गलती हो गई। उन्होंने दो बेहद अलग-अलग सपने देखकर गलती की। एयरफोर्स के सपने को छोड़कर जिस नीली जर्सी का सपना देखा वह अधूरा रह गया। ज़्यादातर लोग इस मोड़ पर टूट जाते हैं, खुद में कमियां निकालते हैं और अपनी ही राह कठिन कर लेते हैं। लेकिन जैसा कि पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी कह गए हैं, दांव पर सब कुछ लगा है, रुक नहीं सकते, टूट सकते हैं मगर हम झुक नहीं सकते। शिखा ने इस चोट को पीछे छोड़ एयरफोर्स की चुनौती पर अपना ध्यान मोड़ा। इस फैसले में शामिल थी बहुत सारी निराशा और दर्द। शिखा को लगने लगा था कि अब वह दोबारा Cricket नहीं खेल पाएंगी, लेकिन यह तो बस शुरुआत थी। अभी एक और झटका लगना बाकी था। शिखा एयरफोर्स का एंट्रेंस तो पार कर गईं, लेकिन पायलट बनने का सपना कहीं पीछे छूट गया। उन्हें रोल मिला एयर ट्रैफिक कंट्रोलर का। यहाँ से कहानी शुरू हुई फ्लाइंग ऑफिसर Shikha Pandey की। फ्लाइंग ऑफिसर Shikha Pandey यानी वह लड़की जिसने अपने Cricket खेलने के सपने को कभी मरने नहीं दिया। जब भी वह ट्रेवल करती, उनके सामान में एक विचित्र और सुस्पष्ट हमसफ़र के रूप में Cricket किट पक्के तौर पर होती ही थी। विचित्र इसलिए क्योंकि एयरफोर्स बेस पर Cricket किट का दिखना आम बात नहीं है, और सुस्पष्ट वाली बात तो हर वह भारतीय जानता है जिसने Cricket किट का बैग देखा है। बाद में Services के एथलीट्स और Services स्पोर्ट्स कंट्रोल बोर्ड की मदद से शिखा ने Cricket खेलना जारी रखा। छुट्टियां लेकर वह Domestic Cricket खेलती रहीं। साल 2014 में बांग्लादेश में हुए Women World T20 के लिए शिखा को संभावित प्लेयर्स की लिस्ट में जगह मिली, जिसके बाद उन्हें चीफ ऑफ एयर स्टाफ ने गणतंत्र दिवस पर सम्मानित किया। वह यह सम्मान पाने वाली पहली महिला ऑफिसर हैं। बाद में उन्हें वर्ल्ड कप की भारतीय टीम में भी चुना गया। शिखा ने इस वर्ल्ड कप से पहले बांग्लादेश के खिलाफ अपना टी ट्वेंटी डेब्यू भी किया। शिखा ने सीरीज के तीनों मैच खेले थे। इसके साथ ही वह Goa Cricket Association यानी जीसीए से जुड़ी पहली ऐसी क्रिकेटर बन गई जिसने भारतीय टीम के लिए इंटरनेशनल Cricket खेली हो। उनसे पहले कोई पुरुष क्रिकेटर भी यह मुकाम नहीं हासिल कर पाया था। इतना ही नहीं, वह भारत के लिए खेलने वाली पहली Services एम्प्लॉय हैं, यानी पहली आर्मी से जुड़ी एम्प्लॉय हैं जिन्होंने भारतीय टीम को रिप्रेजेंट किया है। हालांकि उन्होंने Services के लिए Domestic Cricket नहीं खेली क्योंकि Domestic Cricket में Services की विमेन टीम नहीं है। जान लीजिए कि Services स्पोर्ट्स कंट्रोल बोर्ड यानी एसएससी भी Indian Army, नेवी और एयरफोर्स में Cricket का कामकाज देखने वाली संस्था है।
यह संस्था Services Cricket Team को भी चलाती है। इस टीम में Indian Army, Navy और Air Force के जवान खेलते हैं। साल 2017 के वीमेंस Cricket World Cup के फाइनल में भारत हार गया था। इंग्लैंड के खिलाफ भारत को दो सौ उनतीस रन बनाने थे। शिखा बॉलिंग में खूब पीटी गई थी। फिर बैटिंग में जब टीम को 15 बॉल्स पर 11 रन चाहिए थे, तब एक आत्मघाती रन लेने के चक्कर में रन आउट हो गई। शिखा को अपनी इस गलती पर बहुत अफसोस रहा, लेकिन अफसोस से बिगड़े काम बनते कहाँ हैं। गलतियों की सज़ा मिलती है, शिखा को भी मिली। उन्हें साल 2018 के वर्ल्ड टी ट्वेंटी के लिए भारतीय टीम में नहीं लिया गया। ऐसा लगा कि अब उनका करियर खत्म हो जाएगा। टीम के पास कई युवा ऑप्शन थे, लेकिन शिखा ने मेहनत की, आर्मी एटीट्यूड दिखाया और 2020 के वर्ल्ड टी ट्वेंटी में Team India की लीड Pacer हैं। शिखा ने बचपन में छह सपने देखे थे: cricketer, blogger, air force officer, engineering, astronaut और वर्ल्ड कप विनर। कड़ी मेहनत कर अपने चार सपने पूरी कर चुकी शिखा के पास अपना पांचवां सपना पूरा करने का एक और मौका है। उम्मीद है कि अभी तक इस वर्ल्ड कप में छह विकेट ले चुकी शिखा इस बार अपना सपना पूरा कर ही लेंगी। शिखा के पूरे हुए सपनों की बात करें तो वह cricketer, blogger, air force officer और इंजीनियर बन चुकी हैं। आपको यह वीडियो कैसा लगा, आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में दर्ज करा सकते हैं। और अगर आपने यह वीडियो फेसबुक पर देखा हो तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करिए। अगर आपने इसे यूट्यूब पर देखा हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। इसके अलावा आप ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो भी कर सकते हैं। साथ ही साथ गूगल प्ले स्टोर पर मौजूद हमारे ऐप को डाउनलोड करिए और रहिए खबरों से सबसे पहले अपडेट। नमस्ते, मेरा नाम सूरज है, कैमरे के पीछे मेरा साथ दे रहे हैं ऋषभ। शुक्रिया।